नवश्कार स्वागत है आपका खास प्रोग्राम शुब राशी में मैं हूँ अचारे दीपा शर्मा और आज तारीक 17 जुन शुक्रवार आप देख रहे हैं जी उत्तर प्रदेश उत्राखन जल्दी से शुरुआत कर लेते हैं राशी फल की इंदजार करते हैं खतम और बात करते हैं मिरश राशी की आर्थिक पक्ष आज काफी मजबूत होने वाला है धन संपत्ती से आज काफी कुछ रहेंगे व्यपार में मुनाफ़ा हो सकता है आज आप गुलाव जल पानी में डालकर स्नान करेंगे तो दिन काफी बहतर होगा व्रश राशी कई पर पैसा अटक सकता है पार्टनर्शिप ना करें आज आप मीठी दही खाकर काम करेंगे तो दिन आपका काफी बहतर होगा मित्वन राशी वालो ऑफिस में शत्रों से सावधान रहना है लंबी यात्रा पर जाने के भी योग बन रहे हैं आज आप गाए को खाना खिलाना ना पूले करक राशी सेहत के लिए समय काफी अच्छा लव पार्टनर को समय जरूर दें साथ ही माता पिता को कोई तौफा अगर देते हैं तो दिन आज आपका काफी बहतर होगा सिंग राशी वालो कोई नया बिजनस शुरू कर सकते हैं विदेश जाने के भी योग बन रहे हैं आज बड़े भाई को प्रणाम करेंगे उनका आशिरवाद लेंगे तो दिन में चार चान लग जाएंगे कन्या राशी आज आर्तिक सिती काफी मजबूत रहेगी पार्टनर की बात को महत्वदे ममी पापा को मंदिर लेकर जाएंगे तो दिन काफी अच्छा होगा तो लाराशी वालो नया नया घर खरीदने का विचार बना सकते हैं आज विदेश से जुड़ी कोई बहुत अच्छी खबर मिल सकती कोई उपर्चिनिटी मिल सकती है आज आज आप घूमने जरूर जाएंगे आपको तरो ताजा रखेगा विष्टिक राशी आफिस में कुछ पॉजिटिव हो सकता है चात्र धैर्य बना कर रखेंगे तो दिन काफी अच्छा बना सकते हैं आज आप मंदिर में चीनी का दान करना बिल्कुल न भूलें तनुराशी आज अच्छी नौकरी मिलने का समय है नव विवाही जोडों के लिए ये दिन काफी अच्छा रहेगा सेहत के लिए भी समय अच्छा यानि कुल मिलाकर समय बहुत उतम लव पार्टनर को समय दें और जहां तक हो सकें कम से कम बात करें मकर राशी किसी अच्छे काम में आज आज आपके पैसे खर्च होंगे आज ओफिस में स्तितियां अच्छी होती हुई दिखाई दे रहे हैं सरसो के तेल का दान करना आज आपके लिए शुब रहेगा कम राशी आर्थिक स्तिती में सुधान आने वाला है पार्टनर के साथ भी आज काफी अच्छा समय बीतेगा मंदिर में काले तिल का दान करेंगे तो दिन काफी अच्छा होगा मीन राशी अंतिम राशी, आज दिन मिला जुला रहेगा, आज कुछ अस्त विवस्तित दिन हो सकता है तो खान पान का भी धिहान आज आज आपको रखना जरूर है आज पान जरूर खाएं, इससे आपके दिन में काफी बहतर हो सकता है ये था राशी फल बारा राशो का फिर मुलाकात करेंगे आपसे कल नए राशी फल के साथ तब तक के लिए स्टे पॉजिटिव अच्छे से रहिए खुश रहिए अपना और अपनों का ख्याल रखिए जैमाता की